बिहार के भागलपुल में जनसवा को संबोधित करते हुए बीजेपी के रास्त्री अध्याक्षु जेपी नडडा ने कहा कि एक समय था जब राजनीती और राजनीताओं के बारे में आम लोगों की ये मान सिकता थी कि कुछ नहीं बदलेगा सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा सब बैमान है लेकिन दस वर्षो में अंतर ये है कि आज भारत का आम आदमी भी विक्सित भारत के संकल्प के लिए एक साथ खड़ा हो गया है कि आज मोधी जी के नितुत में चाहे देश की राजनीती हो चाहे प्रदेश की राजनीती हो सब में बहुत बड़ा परिवर्तन दस साल में आ गया है बहुत बड़ा परिवर्तन एक समय था जब आप राजनीती और राजनीता और राजनीतिग्यों के बारे में आपकी टिपनी होती थी आपका कहना होता था कि यहाँ कुछ नहीं बदलेगा यह तो ऐसे ही चलेगा यह सभी राजनीता बेइमान हैं इसके ढ़रे में कोई फरक नहीं आएगा एक उदासीन मानसिक्ता में आप जी रहते हैं सब बराबर हैं कोई फरक नहीं पड़ता कोई आ जाए कोई चला जाए यह मानसिक्ता साधारन व्यक्ति की भारत के राजनीती के मानवी की बनी भी लेकिन दस साल में यह अंतर आ गया कि आज भारत का साधारन मानवी भी विक्सित भारत के संकल्प के लिए साथ ख़ड़ा हो करके चलने के लिए तैयार हो गया यह बदलता भारत है झाल झाल